हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आप सभी अच्छे होंगे और नया साल आने वाला है। आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर रात के लगभग साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। मैं आप सबके लिए एक गणित का बहुत ही अच्छा चैप्टर लेकर के आया हूँ, जिसका नाम है गणित की प्रकृति। आप सभी का स्वागत करता हूँ सबसे पहले। और आइए CTET के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट एक नंबर ये आपका होगा। आप इस वीडियो को अच्छे से पढ़ेंगे। ये रिकॉर्डेड वीडियो है, मैं इसका इसका पीडीएफ भी आप सभी को दे दूंगा। चलिए शुरू करते हैं nature of mathematics, गणित की प्रकृति। गणित की प्रकृति का मतलब है कि आपके सिलेबस में यानी कि प्राथमिक विद्यालयों में गणित की क्या प्रारूप होनी चाहिए, गणित कैसी होनी चाहिए, गणित का नेचर क्या होना चाहिए और गणित कैसे बच्चों को सिखाएं। और इस बात का ख्याल रखें कि गणित सिखाने में बच्चों के अंदर क्या-क्या बदलाव आएंगी और बदलाव आएंगी तो वो बदलाव सार्थक होंगी नहीं होंगी, किस प्रकार की होंगी, ये सब कुछ इसमें पढ़ेंगे। और उसी को टारगेट में रख करके मैंने एक नोट्स बनाया है जो आपके CTET के एग्जाम में एक नंबर के लिए आता है। तो सबसे पहले पॉइंट पढ़ते हैं, गणितीय संकल्पनाएं पदानुक्रम होनी चाहिए। यानी कि जितने भी गणितीय संकल्पनाएं हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, यानी कि गणित सिखाने के क्रम में इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उनका एक पद होना चाहिए। यानी कि हर अगला पद को सिखाने के लिए पीछे के जितनी ज़रूरत की पदें होती हैं उसको सिखाई जाती हैं। ये ज़रूरी होनी चाहिए कि उनकी जो संकल्पनाएं हैं वो पदानुक्रम में होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात यह है कि गणित का ज्ञान का आधार हमारी ज्ञानेंद्रियों है। यानी कि गणित का ज्ञान का आधार जो है हमारी क्या है, ज्ञानेंद्रियाँ। ज्ञानेंद्रिय कितने हैं भाई? पांच प्रकार के हैं। तो वो सभी जो आधार है गणित सीखने का वो हमारी ज्ञानेंद्रियों से है। ओके, तीसरी पॉइंट ये है कि गणित की संकल्पनाएं प्रकृति में अमूर्त, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गणित की जो संकल्पनाएं हैं वो प्रकृति में कैसी हैं, अमूर्त होती हैं। और प्राथमिक विद्यालयों में गणित का जो शिक्षण होता है वो मूर्त से अमूर्त की ओर होता है। इस बात की क्या लगना है। तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो गणित की संकल्पनाएं होती हैं, जो गणित का नेचर है प्रकृति में वो अमूर्त है, लेकिन इसका जो शिक्षण होता है वो मूर्त से अमूर्त की तरफ। मूर्त यानी कि ठोस वस्तुओं का समावेश और अमूर्त मतलब जिसकी कल्पनाएं कराई जाती है या जिसके तह तक या जिसके हल तक पहुंची जाती है। ओके, आगे बढ़ते हैं। चौथा पॉइंट, गणित की अपनी चिन्ह, शब्द एवं भाषा का समुच्चय है। ये चौथा पॉइंट गणित की भाषा में भी आती है कि गणित की खुद की अपनी चिन्ह होती है। इसको गणित को सीखने के लिए इसको किसी दूसरे चिन्हों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इनकी खुद अपनी एक चिन्ह होती है, इसका एक भाषा होता है और उनका सबका क्या होता है, एक समुच्चय होता है। पांचवा पॉइंट पढ़ते हैं, गणितीय अवधारणाओं की प्रकृति तर्क संगत होती है।
यानी कि जितने भी गणितीय अवधारणाएं हैं उनका जो नेचर है वो तर्क संगत होता है, और तर्क संगत होने के पश्चात ही हमारे बच्चे जो होते हैं उनमें तर्कण पद्धति की विवेचनाएं आ जाती हैं, बच्चे तार्किक हो जाते हैं। और गणित सिखाने का मुख्य उद्देश्य यह भी है मेरे दोस्तों कि गणित में बच्चा को तार्किक करना है। कैसा करना है? तार्किक। बच्चे तार्किक होंगे उनका मानसिक विकास होगा, बच्चे तर्क करेंगे तो उसमें गणित का क्या होगा, गणितीयकरण ज़्यादा होगा, और जब गणितीयकरण ज़्यादा होगा तो बच्चों का सोचने का जो लेवल होगा वो ऊपर की तरफ होगा। चलिए छठा पॉइंट पढ़ते हैं। गणितीय अवधारणाएं निगमनिक एवं आगमनिक दोनों विवेचन तर्कण पर आधारित होती हैं। ये दोस्तों बहुत ही अच्छा पॉइंट है। ये कह रहा है कि गणितीय अवधारणाएं जो होती हैं वो निगमनिक यानी कि नियम के आधार पर भी होती हैं और साथ साथ आगमनिक यानी कि आगमन की विधि के अनुसार होती हैं, जिससे क्या होता है तर्कण पद्धति डेवलप्ड हो जाती है और ये दोनों विवेचन एक साथ होता है, यानी कि नियम से उदाहरण की ओर भी होता है और साथ साथ उदाहरण से नियम की ओर होता है। ये दोनों विवेचनाएं होती हैं गणितीय अवधारणाओं में। ओके, अगला सातवां पॉइंट जो CTET में पूछा हुआ क्वेश्चन है वो ये कहता है कि गणितियों में निहित प्रतिमानों को उजागर करती है। गणित जो होता है, गणित का जो प्रकृति है, निहित प्रतिमान जो होते हैं उनको क्या करती है, वो उजागर करती है। जितने भी बातें हैं उनको क्या करता है, प्रूफ करती है, उसको उसको क्या करती है कि उसका हल ढूंढती है, उसके बारे में बताती है। ऐसे नहीं है कि मैंने ये कह दिया और ये सही है, बल्कि उसका प्रूफ देती है वो। तो निहित प्रतिमानों क्या करती है, उजागर करती है। आगे, गणित में संख्याएं, स्थान, दिशा तथा मापन या माप तौल के ज्ञान का प्राप्त किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गणित में क्या क्या पढ़ते हैं भाई प्राथमिक स्तर के बच्चों में? संख्याएं पढ़ते हैं, स्थान पढ़ते हैं, दिशा पढ़ते हैं, मापन पढ़ते हैं, माप तौल पढ़ते हैं। ये सब कुछ ज्ञान प्राथमिक कक्षा में दिया जाता है। ऐसी गणित की प्रकृति होनी चाहिए। पॉइंट नौ पढ़ते हैं दोस्तों, गणित के अध्ययन में मस्तिष्क में तर्कण स्थापित होती है। ये बार बार आता है कि जब गणित का अध्ययन होगा बच्चे तार्किक होंगे, जब बच्चे तार्किक होंगे तो उनमें गणितीयकरण होगा, जब गणितीयकरण होगा तो उनके मस्तिष्क में तर्कण पद्धति आ जाएगी, यानी कि तर्कण की स्थिति आ जाएगी। ओके, चलिए दसवां पॉइंट पढ़ते हैं। गणित को विज्ञानों के प्रतिमानों की तरह समझा जाता है। और ये पॉइंट यह भी कहता है कि गणित जो है वो विज्ञानों का विज्ञान है, यानी कि गणित कैसा है, विज्ञानों का। जैसे गणित के जो विज्ञान के जितने भी प्रतिमान होते हैं उनके तरह गणित को भी क्या किया जाता है, समझा जाता है। वो तथ्यों पर आधारित होती हैं, इनका प्रूफ्स होता है। इसका क्या होता है, एक बहुत ही बढ़िया क्या होता है, प्रूफ होता है, जिसको हम लोग कहते हैं कि ये इसको समझा जाता है प्रमेय के तौर पे, अभिग्रहित के तौर पे या उनके उत्पत्ति के तौर पे। तो ये क्या है, विज्ञानों की तरह समझा जाता है। आगे ग्यारह नंबर पॉइंट पढ़ते हैं। गणित अमूर्त विचारों में संभावित संबंधों का अन्वेषण करता है।
बहुत ही अच्छा पॉइंट, पॉइंट नंबर इलेवन, गणित जो है जितने भी अमूर्त विचार होती हैं, अमूर्त विचार जिसको हम लोग नहीं जान पाते हैं या एक ऐसा विचार जिसको हम ठोस तौर पे बच्चों के सामने नहीं ला सकते हैं, उन सभी विचारों को ढूँढने के लिए बच्चे क्या करते हैं, अन्वेषण करते हैं, यानी कि खोज करते हैं। तो ये क्या करता है, अमूर्त विचारों में संभावित संबंधों का अन्वेषण करता है, यानी कि जितने भी अमूर्त विचार हैं उनको जानने के लिए बच्चे क्या करते हैं, खोज करते हैं, और जब खोज करते हैं तो एक ठोस अनुभव प्राप्त करते हैं। तो इसको इसी को कहते हैं कि बच्चे अमूर्त विचारों में संभावित अन्वेषण करता है। ट्वेल्व नंबर पॉइंट पढ़ते हैं, बारह नंबर पॉइंट, गणित के नियम सिद्धांत सभी जगह एक समान होते हैं। बहुत ही अच्छा पॉइंट। गणित के नियम सिद्धांत, आप कहीं पे भी चले जाएं, गणित के नियम अगर एक बार बन गए तो उनके जो नियम होते हैं वो हर जगह एक समान लागू होते हैं। और इसी प्रवृत्ति के चलते गणित को बोला जाता है कि इसका जो प्रकृति है वो सार्वभौमिक होता है। कैसा होता है? सार्वभौमिक। किसके चलते? क्यों? क्योंकि इसका जो नियम है, जो सिद्धांत है, वो एक जगह या सभी जगह एक समान होते हैं। ओके, अगला तेरह नंबर पॉइंट पढ़ते हैं। गणित का ज्ञान यथार्थ, क्रमबद्ध, तार्किक तथा अधिक स्पष्ट होता है। यानी कि गणित का जो ज्ञान होता है वो एक क्रमबद्ध होता है, एक तार्किक वाला होता है, एक अधिक स्पष्ट वाला, यानी कि स्पष्टता इसमें क्या होती है, बहुत ज़्यादा है। यथार्थ का मतलब ज्यों का त्यों। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। गणितीय भाषा अच्छी तरह परिभाषित और स्पष्ट होती है, यानी कि गणित का जो भाषा होता है वो काफ़ी सुपरिभाषित होती है, यानी कि इसको बहुत अच्छे तरह के समझा जाता है। इसको यह भी कहा जाता है कि गणित जो है वो प्रतीकों की भाषा है। गणित कैसी भाषा है? चिन्हों की भाषा है। गणित को हम चिन्हों से समझते हैं। गणित को सीखने के लिए किसी दूसरे भाषा की आवश्यकता नहीं पड़ती है। क्यों? क्योंकि गणित का खुद का अपना क्या होता है, भाषा होता है। ओके, एक सबसे लास्ट और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये पढ़ते हैं दोस्तों, CTET में पूछा हुआ सवाल है। गणितीय भाषा जो होती है वो समस्या समाधान को विकसित करती है। क्यों? क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि गणितीय भाषा कैसी होती है, चित्रित वाली होती है, यानी कि उनको प्रतीकों के द्वारा सीखा जाता है या प्रतीकों के द्वारा सिखाया जाता है। कैसे? इसीलिए बोला जाता है कि जब गणित की जो भाषा होती है वो समस्या समाधान को विकसित करती है। क्यों? क्योंकि अगर एक चिन्ह दे देंगे तो उनसे क्या होगा, समस्या विस्थापित होता और उस समस्या को बच्चे समझ करके अपना समाधान को क्या करते हैं, अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। तथा तार्किक कौशल को भी विकसित करती है। तार्किक कौशल, गणित तो है ही तार्किक कौशल वाला। अगर बच्चों में गणित का शिक्षण अच्छे ढंग से होगा, बच्चे गणितीयकरण करेंगे तो तार्किकता का विकास होगा। तो इसी आधार पे कहते हैं कि गणित की जो भाषा होती है वो समस्या समाधान को विकसित करती है और साथ साथ तार्किक कौशल को भी विकसित करने में सहायक होती है। दोस्तों ये गणित की प्रकृति है। इस सारे पॉइंट्स को एक बार रिकॉल करके पढ़ लेंगे, जितने भी पॉइंट है उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं पीडीएफ आपको ग्रुप में डाल दूंगा। और मेरे दोस्तों इस सारे पॉइंट्स को पढ़ेंगे आपका एक नंबर बिल्कुल डिट्टो क्लियर होगा। आप किसी भी ईयर का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठा लीजिए, सारे के सारे क्वेश्चंस बनेंगे। तो लेते हैं विदा, डालते हैं फिर अगले, मिल, लेते हैं विदा और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।